Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, मैं आपका dairy फार्मर दोस्त मधुसूदन हाजिर है फिर से नई वीडियो और सही जानकारी के साथ। हाजिर है फिर से नई और सही जानकारी के साथ। आज हम काफ़ी दिनों बाद वीडियो बना रहे हैं क्योंकि आ, कुछ दिनों से आपने शॉर्ट्स देखे होंगे कि हम हमारे dairy farm का जो काम है वो करवा रहे थे। आप देख सकते हैं हमने सीसी पूरा करवा लिया है और दीवार के पास में या तो हम खुली बनाएंगे या दीवार को छोड़कर दो फीट खुली बनाएंगे, क्योंकि आ, हम चाह रहे हैं कि पशु हमारे बाड़े में खुले घूमें, जिससे कि आ, होता यह है कि जब आप फीड डालते हैं पशु जब खुले रहेंगे और आप मॉर्निंग में या इवनिंग में जब आएंगे और पशु को फीड डालेंगे तो पशु जब खुले रहेंगे तो वो इधर उधर भागेंगे, तो आपका जैसे ही आना होगा और पशु सारे बांध दिए जाएंगे और जो स्पेस जो बचेगा खुली और दीवार के बीच में, तो आप वहां पर घूमकर पशु को फीड आसानी से डाल सकते हैं ताकि वो फीड ढोले नहीं, फीड को बिगाड़े नहीं और आसानी से फीड अपन डाल सके। तो यहाँ तक हमने आरसीसी करवा दिया है और आगे जो हमारे ईंट लगी हुई है आप देख सकते हैं, जो बाकी बची है, जो पुरानी खुलियाँ हैं और जो ईंट हमने लगा रखी है, तो इस ईंट को भी हम निकाल कर इसी प्रकार से वहां तक जिस प्रकार हमने आरसीसी करवाई है उसी प्रकार से यह आरसीसी करवाने वाले हैं। और एक विशेष ध्यान रखें, जब आप सीसी पशुओं के लिए बनवाएं तो या तो उसमें कट लगवाएं, यानी लाइनिंग लगवा सकते हैं जिससे पशु के जो पैर हैं वो स्लिप ना हो, क्योंकि पशु के जब पैर स्लिप हो जाते हैं तो हमें काफ़ी समस्या आती है, क्योंकि पशु को जो संभालना है काफ़ी मुश्किल हो जाता है, पशु की मिल्किंग कम हो जाती है और पशु को काफ़ी तकलीफ होती है। इसीलिए विशेष ध्यान रखें। या फिर आप जो सीसी हैं वो बिल्कुल पॉलिश वाली नहीं करवाकर हल्की सी खुरदुरी करवाएं जिससे कि पशु को चलने फिरने में आसानी हो। तो आपने देख सकते हैं हमारे जो पीछे हैं, हमने जो पानी डालने के लिए पानी जल्दी से सूखे नहीं क्योंकि गर्मी का मौसम आ चुका है, इसलिए हमने जो सुखला है या गेहूं का भूसा है जो खराब हो चुका था तो हमने यहाँ पर डाल दिया है, जिससे ये दिन भर गीला रहता है और काफ़ी अच्छे से इसकी जो है पकाई हो जाएगी और काफ़ी अच्छे से पक जाएगा ये जो सीसी हमने बनाया है। और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलने वाला है क्योंकि सीसी ख़राब नहीं होगा। और इसके नीचे हमने जो रेशो है, जो सीमेंट का जो रेशो होता है मिक्स के बाद में, वह नीचे ज़मीन के अंदर ना जाए, इसलिए हमने बरसाती डाल रखी थी, जिससे कि काफ़ी अच्छा सीसी हमारा बना है और आप देख सकते हैं। और काफ़ी हमने साइज़ भी काफ़ी अच्छी ली है, जो दीवार के पास से लेकर आप इधर तक देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी साइज़ ली है और हमारे पशु काफ़ी अच्छे से व्यवस्थित रहने वाले हैं इस सीसी के अंदर। और ये जो शेड है ये थोड़ा सा खुला जो बचा है आप देख सकते हैं ये वाला, इसमें भी हम जो टीन शेड डालने वाले हैं और काफ़ी लंबा हमारा शेड, हमारा dairyfarm हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ से जो एंडिंग तक हमारा dairyfarm है, लगभग यहाँ से लेकर और एंडिंग तक dairyfarm हमारा हो जाएगा। और हमारे पीछे भी जो जगह बची है, इस साइड में भी ये सीसी कर रखा है हमने यहाँ पर जो गेहूं का भूसा स्टॉक है हमारा। और इसके पीछे भी कुछ जगह स्पेस खाली है, आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ हमारे dairyfarm में ये वाली जो स्पेस खाली है, यहाँ भी हम लोग बना सकते हैं शेड, पर इतनी आवश्यकता हमें नहीं लग रही है। तो यहाँ कुछ मशीनरी हमारी रखी हुई है, तो एक बार मैं आपको पूरा बता देता हूँ कितना लंबा हमारा शेड बन सकता है और अभी कितना लंबा बना हुआ है। आप ये साइज देख लीजिए, यहाँ से लेकर और ये शेड बना हुआ है, इसके नीचे आरसीसी किया हुआ है। ये हमने नई वाली आरसीसी करवाई है, ये आप देख सकते हैं। और यह लगभग 60 फीट हमने लंबी आरसीसी यहाँ से ये करवा रखी है और लगभग 50 फीट और बाकी हैं जो हम आरसीसी करवाने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं, ये साइज़ हमारे शेड की। तो आप कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि आपको हमारा जो शेड है कैसा लगा। और धीरे धीरे हम मॉडिफिकेशन करते जा रहे हैं और एनिमल भी जब ये मॉडिफिकेशन पूरा हो जाएगा उसके बाद में एनिमल भी बढ़ाने वाले हैं। तो ये हमारा शेड है यहाँ, और वह सुखले का स्टॉक है वहाँ पर कुछ, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये हमारे एक और गोडाउन है जो सुखले का है, तो ये पूरा भरा रहता है, अभी खाली हो चुका है और अभी नया सुखला हम डालने वाले हैं। तो ये हमारे पूरे शेड की जो लंबाई है वो काफ़ी अच्छी लंबाई है, ये आप देख सकते हैं पूरी वहाँ तक। और इसी प्रकार ये चौड़ाई है और ये पूरा हमारा dairyfarm है। तो अभी शाम के बज रहे हैं छः और मिल्किंग हमने कर ली है सारे पशु की और हम हो चुके हैं फ्री, नहा धो के रेडी, क्योंकि अब हमें कुछ काम नहीं बचा है, अब केवल मॉर्निंग में काम बचा है। और हमने जो शेड है वो टीन शेड की जो साइज़ है वो लगभग 16 फीट है इस वाले की, पर आगे वाले हमने 20 फीट डलवाए थे, तो इसके आगे हम और या तो 15-15 फीट या 12-12 फीट और लगवाने वाले हैं, क्योंकि सीसी हमने शेड से बाहर तक करवाई है। आप देख सकते हैं शेड यहाँ तक है, परंतु सीसी यहाँ तक है। तो सीसी की साइज़ काफ़ी अच्छी बनवाई है और इसका ढलान भी न तो ज़्यादा दिया हुआ है ना ही कम दिया हुआ है। आप भी ध्यान रखें कि जो सीसी है उसका ढलान ज़्यादा ना दे, क्योंकि पशु को बांधेंगे तो पशु ढलान पर नहीं बैठना चाहिए, पशु एक जैसी स्थिति में बैठना चाहिए, क्योंकि पशु वैसे ही बैठने में पीछे से नीचे होता है, परंतु ज़्यादा ढलान होगा तो पीछे से काफ़ी नीचे हो जाएगा। और जो प्रेग्नेंट एनिमल रहते हैं उनमें काफ़ी समस्या आती है यदि ढलान पर वो बैठते हैं। तो इसीलिए जो सीसी है आप देख सकते हैं हमारे सीसी का जो लेवल है वो सीधा है, स्ट्रेट है और हल्का सा इसमें ढलान है, ना ज़्यादा है ना कम है। और ये सीसी भी हमने खुरदुरी ज़्यादा नहीं बनवाई है और ना ही कम बनवाई है, एक नॉर्मल बनवाई है जिससे पशु फिसले नहीं और अच्छे से पशु एडजस्ट कर सके। और आप देख सकते हैं काफ़ी मेरे को भी काफ़ी अच्छा लगने लगा है अब हमारे dairy farm पर, क्योंकि dairy farm का जो मैनेजमेंट है हम पिछले एक साल से इस प्रकार कर रहे थे कि आ, कहीं बारिश में हमें समस्या काफ़ी आ रही थी, क्योंकि एक शुरुआत थी हमारी इतने एनिमल से कि हमने 11 एनिमल और कुछ काफ भी पाले थे, तो उसी प्रकार से हमारी शुरुआती दौर था वो काफ़ी मतलब कह सकते हैं कि हमारा नॉर्मल जो शेड था वो केवल जो अभी बाकी जो खुली बनी हुई है उतना ही था, ये हमने बढ़वाया है। और कहीं ना कहीं हमें बारिश में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ा है, परंतु अब नहीं करना पड़ेगा। यदि आप dairy farm सर्दी में शुरुआत करते हैं तो केवल आप ऊपर का जो टीन शेड है वो डलवा लीजिए और नीचे जो फर्श है वो नहीं भी करवाते हैं तो लगभग तीन से चार महीने सर्दी के आपके निकल जाते हैं और जो तीन से चार महीने गर्मी का जो मौसम रहता है वो भी निकल जाता है। यानी आपको मिल जाते हैं लगभग छः से सात महीने जिसमें आप अपना dairy farm अच्छे से वेल सेटल कर सकते हैं और सेटल होने के बाद में आप अच्छे से फर्श बनवा सकते हैं ताकि जो बारिश आती है बारिश में ज़्यादा कीचड़ ना हो और पशु को भी कोई समस्या नहीं आए। छः महीने में आपको यदि प्रॉफिट लगता है dairy farm पर तो छः महीने आप समस्या से आ, समस्या देखने के बाद में ज़्यादा समस्या हमें गर्मी और सर्दी में नहीं होती है, परंतु जो बारिश का सीज़न होता है उसमें कीचड़ काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, तब हमें समस्या होती है। इसीलिए जो छः महीने हैं, छः महीने आप अभी शुरुआत करते हैं, यदि सर्दी में शुरुआत करते हैं तो सर्दी के तीन से चार महीने और लगभग गर्मी के तीन से चार महीने आप dairy farm अच्छे से संभाल लें। और पशु खरीदने का जो समय रहता है वो भी सर्दी में ही काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि पशु सर्दी में काफ़ी अच्छा सूटेबल हो जाता है, इसीलिए पशु सर्दी में खरीदें। यदि बाहर से खरीदते हैं, यदि लोकल से परचेस करते हैं तो कोई समस्या नहीं, आप गर्मी में भी परचेस कर सकते हैं और अपने dairy farm को चला सकते हैं। और छः से सात महीने dairy farm आप ऐसे ही करें, जो कच्ची जगह है उसमें करें। उसके बाद में आप dairy farm में यदि मुनाफा लगता है तो धीरे-धीरे खर्च करते रहे और काफ़ी अच्छा dairy farm आप बनाएँ, जिससे पशु को भी राहत मिले और आपके जो काम करने के तरीके और काम करने का समय है उसमें भी कमी आ जाए और काफ़ी अच्छा dairy farm आप बनाएँ।
और भी अधिक जानकारी के लिए आप कमेंट कर सकते हैं और यह वीडियो उन लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं जो dairyfarm शुरुआत करना चाहते हैं या dairyfarm की शुरुआत कर ली है, क्योंकि हम लाते रहते हैं कहीं ना कहीं नई और सही जानकारी पशुओं से संबंधित, dairyfarm से संबंधित, ताकि सभी को मिल सके सही और नई जानकारी। इसीलिए यह वीडियो शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you for watching, thank you for subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में नई और सही जानकारी के साथ।